योगी सरकार ने महाकुम्भ में आने वाले श्रधालूओं और पर्यटकों की मदद के साथ बहतर अनुभव देने के लिए एक हजार से अधिक कुम्भ मेला मित्रों की नियुक्ती करने का निर्नय लिया है। इनके चयन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इन सभी को स्किल की ट्रेनिंग भी दी जाएगी ताकि श्रधालू और पर्यटक अपने साथ उत्तर प्रदेश की सकारात्मक अनुभव को अपने प्रदेश के लोगों के बीच शेयर कर सके। मुख्यमंत्र योगी आदितिनाथ के निर्देश पर कुम्भ को दिव्य और भव्य आयोजित कराने के लिए लगातार युधस्तर पर काम किये जा रहे हैं। इसी के तहट योगी सरकार ने देश-विदेश से आने वाले 41 करोड से अधिक शधालूओं और पर्यटकों के लिए खास इंतजाम किये जा रहे हैं। ताकि वह अपने गंतव्य लोटते समय प्रदेश की अच्छी छवी को अपने से शेयर कर सकेंगे। इसके लिए सीम योगी के निर्देश पर कुम्भ मेला प्रशासन बड़े स्तर पर कुम्भ मेला मित्र और स्वयनसिवकों को नियुक्त करने का निरने लिया। कुम्भ मेला अधिकारी विजय किरन आनंद ने बताया कि मेला क्षेतर में 1000 से अधिक कुम्भ मेला मित्रों और स्वयन सिवकों के चैन की प्रक्रिया चल रही है. इसके बाद सभी को मेला क्षेतर में प्रतिकूल परिस्थितियों में कार्य करने के लिए स्किल ट्रेनिंग दी जाएगी. इसके लिए मेला प्राधिकरन ने RFP जारी की है. इतना ही नहीं परियटकों से अच्छा व्यभार करने के लिए 6000 से अधिक पुलिस कर्मियों की भी स्किल ट्रेनिंग दी जाएगी. योगी सरकार इन कुम्भ मेला मित्रों और स्वयन सिवकों को मेला क्षेतर के साथ बाहर भी तैनात करेगी. इनमें कुम्भ मेला क्षेतर और बाहर तैनात कुम्भ मेला मित्र श्रधालूओं को च्षेतर में रास्ता दिखाने, बुजर्ग श्रधालूओं की जरूरत पर भारी बैग उठाने, भूले भटके श्रधालूओं को मिलाने, घाटों में श्रधालूओं को मदद करने, मेल श्रधालूओं का उपचार कराने, दुरगटना होने पर पुलिस के साथ उनका सहयोग करने, यातायात व्यवस्था दुरुस्त करने में सहयोग देने और भीड प्रबंधन में सहयोग आधी काम करेंगे.